सभी प्यारे दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और आपके एग्जाम में जो है बहुत बढ़िया क्वेश्चंस आ रहे हैं ओम्स लॉ से, बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। तो इस टॉपिक को भी जल्दी से दो तीन मिनट में ही निपटा देते हैं, या कह लो इसका रिवीजन कर लो आप जल्दी से। होता क्या है ओम्स लॉ, क्या होता है इसमें देखो, वोल्टेज जो होता है यानी पोटेंशियल, विभवांतर जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, आई के, यानी कि जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ता है वैसे वैसे करंट बढ़ता है। तब ये प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटता है तो क्या आएगा, इक्वल का साइन लगाएंगे, तब यहाँ आता है एक constant V equal to R I, और ये आर क्या होता है तुम्हारा प्रतिरोध, प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस, ठीक है, रेजिस्टेंस बोल दो या प्रतिरोध। अब देखो ये तो तुमसे पूछा ही जाएगा, यहां पे पूछा जाएगा क्या प्रतिरोध यहां पे वोल्टेज और करंट बढ़ाने से बदलता है क्या, तो तुम कहना कि नहीं, प्रतिरोध पर कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि प्रतिरोध क्या होता है, मटेरियल की प्रॉपर्टी है, किस चीज का वो वायर है जिसमें करंट फ्लो कर रहा है, वो वायर किस मटेरियल का है जिसमें विद्युत यानी करंट जा रहा है, ठीक है। तो जो रेजिस्टेंस है, जो प्रतिरोध है, वो किस पर डिपेंड करता है, मटेरियल पर, मटेरियल पर, ना कि, ना कि विभवांतर पर और करंट पर, ना ही पोटेंशियल पर, ना ही करंट पर। तो एक क्वेश्चन तो ये है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और फेमस क्वेश्चन, ठीक है। और देखो सीरीज, जब मतलब ये दो प्रतिरोध सीरीज में लगा दिए जाएं इस तरीके से, ठीक है, अब पूछ रहा है इनका जो रेजिस्टेंस है, जो प्रतिरोध है, इक्विवेलेंट प्रतिरोध कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो इन दोनों को ऐड कर दो, इसके ऊपर आ रहा है क्वेश्चन, ठीक है। और ये पैरेलल कॉम्बिनेशन, मतलब जब इन दोनों को पैरेलल लगा दिया जाता है आर वन और are to, तब यहाँ पे प्रतिरोध का इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे, इस तरीके से सॉल्व करेंगे इसको। One upon R equivalent equal to one upon R one plus one upon R two, ठीक है। तो ये वाले क्वेश्चंस भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वैल्यू रख रख के अलग अलग पूछ रहा है, तो ये फॉर्मूले तुम्हें याद होने चाहिए। और साथ में, साथ में मान लो ये दो प्रतिरोध और इसमें एक सेल या बैटरी जोड़ दी है, ठीक है, बी इक्वल टू कुछ भी बोल रखा है, दो वोल्ट दे दे, आठ वोल्ट दे दे, कुछ भी दे दे, तो यहाँ से पूछ रहा है कि इस बैटरी में से करंट कितना निकला, तो तुम्हें यही वाला फॉर्मूला लगाना है, B equal to I R, ठीक है। आर कौन सा लेंगे यहाँ पे, इक्विवेलेंट वाला, क्योंकि दोनों के दोनों सीरीज में जुड़े हुए हैं, ठीक है। और इसका बी इक्वल टू आई निकालने के लिए बी तुम्हें दे ही रखा होगा, आर इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे, R one plus R two करके, तो यहाँ से ये बी की वैल्यू तुम्हें पता है आठ वोल्ट, जैसे क्वेश्चन करके ही दिखा देता हूँ। आर वन दे रखा है तुम्हें टू, are to दे रखा है थ्री ओम, है ना, ओम, और इसकी जो यूनिट होती है वो ओम होती है, ठीक है। और बी बैटरी कितनी है, एट वोल्ट की, ठीक है। तो करंट देखो I equal, इन दोनों को जोड़ दो, तीन दो पाँच, तो आई क्या आएगा, आठ बट्टे पाँच, ठीक है, एम्पियर, एम्पियर, ठीक है। इसी तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इस चीज को तुम बढ़िया तरीके से देख लेना। Thank you.